आजादी का एक ही नारा मोधी के आए लगाई आवाज नहीं आई पाद भ्लंग एक बार्टी सिंग आब अब में आज एक बार्टी से अब आप देखीगा मैंनतों करें अपनी नोकरी में अपनी दुकांदारी में पर कहा उस में नट के बात आप अपनी कापिलियत पढ़ाने के लिए कुई काम कर रहे हैं अगर नहीं कर रहें तो यहीं एक प्लेटफोर्म है जहां पर आप अपनी कावलियत बढ़ा सकते हैं और जब यह ट्रेनिंग खतम होगी क्योंकि आज की ट्रेनिंग बहुत शांदार होने वाली है चार बज़े तक आप हमारे साथ में है और चार बज़े के बाद जब आप यहां से निकलेंगे तो आप टोटली डिफरेंट हो चुके होंगे लेकिन आज एक दर्द को दो सहना पड़ेगा क्या तयार हैं क्या तयार हैं अपनी सपनों को पूरा करने के लिए क्या वास्तव में आप जाते हैं बिन बंदिश बिन सीमा अपनी सपनों की उड़ान को बढ़ना क्या वास्तव में आप अजाध होना चाते हैं तो बस मत पड़ो किसी चक्कर में कोई नहीं है मूदी केर की टक्कर में इससे बड़ा बिजनस नहीं है, यह बिजनस आपकोर फार्स से आज तक हो जा सकता है, मगर करना क्या होगा, पहले सोच को बदलना होगा, पहले खुद पे विश्वास करना होगा, एक इंसान खुद से ही हारा है, अगर वो खुद से हार गया, तो वो किसी को नी जी सकता, एक बहुत पुड़े गुरू हैं, जिनकी लाइन में हमें सब ओलती हो, परस्तिती बदलने के लिए दरदर भटकता रहा गालिव, जिस दिन मनुस्तिती बदली, उस दिन परस्तिती अपनिया बदल गई, तो पहले खुद पे काम करना है, पहले खुद पे विश्वास करना है, करना है झाल झाल को इन-अ-पिनन काम करें उचनेहीं मिलना एक दक्टर बनने से कचली होगा जब तक व 思ड़ नहीं करेगा वरीज्दों को देखेगा नी क्या पैसा आज कर दोक्तर बनने से वकील बनने से पैसा आजाएगा नोकरी लगने से पैसा आजाएगा या कोई भी काम दुकान खोलने से पैसा आजाएगा क्या मोधी केर में आईडी लगाने से पैसा आजाएगा नहीं आएगा कहते हैं ना मैंने तो मोधी केर करके छोड़ दिया क्यों छोड़ दिया क्योंकि कामी नहीं किय समान तो आज से पहले भी ले रेते हैं समान लेने से नहीं होता है यहां पर मोदी केर कहता है सिर्फ और टिप एक्साम लेना होगा